नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। सीटेट एग्जाम जो कि 21 जनवरी 2024 के लिए प्रस्तावित है, इसके लिए cdp यानी कि balvikash एंड पेडागॉजी का आज हम ये मॉक टेस्ट फर्स्ट लेकर आए हैं। इससे पहले जो लोग हमारे चैनल से जुड़े हैं वो जानते होंगे कि हम इससे पहले 15 वीडियो लगभग cdp की कर चुके हैं, जिसमें हमने सीटेट cdp का कंप्लीट सिलेबस कवर किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उनमें से सीटेट प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। अब बारी है मॉक टेस्ट लाने की, यानी कि आपकी प्रैक्टिस कराने की। तो हम डेली 6:30 बजे सुबह मॉर्निंग में एक मॉक टेस्ट पर डे लेकर आएंगे और आपके लिए 10 तारीख के लिए एक मैराथन cdp की क्लास भी मिलेगी। तो ये ऐसी क्लास है, इसका टैगलाइन ही जैसे लिखा है, इस मॉक टेस्ट में अगर आप पास होकर दिखाओ तो सीटेट में आप आराम से पास हो जाओगे। तो आशा मेरी यही रहेगी कि उम्मीद भी मेरी यही रहेगी कि अगर आप इस पेपर में अच्छा स्कोर करते हैं और आप सीटेट एग्जाम में भी अच्छा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि ये पेपर्स बिल्कुल सीटेट की तरह ही हमने बनाए हैं। cdp सेक्शन तो पर डे हम रिवीजन कराएंगे। हमारे साथ 6:30 बजे सुबह जुड़िए और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए पसंद आए तो। और अभी तक अगर आपने हमारा टेलीग्राम भी ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अभ्यास लगाने के लिए आप हमारी वेबसाइट abhyasclasses.in का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं, प्रश्नों की श्रृंखला के लिए। लेकिन प्रश्नों को शुरू करने से पहले आज ये पहला मॉक टेस्ट है, इसलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि वह पथ क्या, पथिक कुशलता क्या, जिस पथ पर बिखरे शूल ना हो, नाविक की धैर्य परीक्षा क्या, यदि धाराएं प्रतिकूल ना हो। आपकी धाराएं परिस्थितियां चाहे जो भी हों, लेकिन आप डटे रहिए और ये मानिए कि आप इस बार सीटेट एग्जाम बहुत बेहतर नंबर से क्वालिफाई करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इन्हीं आशाओं के साथ। पहला प्रश्न है कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बच्चे किस अवस्था से वस्तु स्थायित्व समझना आरंभ कर देते हैं? ऑप्शंस हैं संवेदीगामक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक, औपचारिक संक्रियात्मक। सही आंसर है संवेदीगामक। ठीक है, मैं ज़्यादा अब डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन नहीं करूंगा वरना वीडियो बड़ा हो जाएगा। ये आप एक तरीके से आपका रिवीजन वीडियो है, तो मैं चाहूँगा आप कम से कम समय में 30 प्रश्नों को लगा लीजिए। ठीक है, डिटेल्ड वीडियो देखने के लिए सीटेट प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से आप वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दूसरा प्रश्न है, लेव वाइगोत्स्की की शिक्षण अधिगम की निम्न में से कौन सी विधि अधिगम को यानी लर्निंग को समुन्नत करती है? समुन्नत का मतलब होता है प्रमोट, एक तरीके से इंग्लिश में कहते हैं प्रमोट करती है। ठीक है, ये समुन्नत वर्ड सीटेट में बहुत बार प्रयोग किया गया है, इसको ध्यान रखिए, इसको कहते हैं प्रमोट करना। ठीक है, अंग्रेजी में अब आप समझ चुके होंगे। ठीक है, किसको निष्क्रिय अनुक्रमण, सहभागी अधिगम, व्याख्यात्मक शिक्षण, उद्दीपक प्रतिक्रिया अनुकूलन। इसका सही आंसर है सहगामी अधिगम। मैंने कई बार बताया है, लेव वाइगोत्स्की आए, लेव वाइगोत्स्की का जो सिद्धांत है उसे सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत कहते हैं। और सामाजिक वर्ड आए, सांस्कृतिक वर्ड आए, समाज वर्ड आए, सहयोगी वर्ड आए, परस्पर वर्ड आए, तो ये समझ लीजिए आप लेव वाइगोत्स्की से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, आप अपने विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को समुन्नत, यानी फिर वही वर्ड है, इस वर्ड का बहुत प्रयोग किया गया है, समुन्नत करना चाहते हैं तो ऐसा करने के लिए आप निम्न में से किन कौशलों का संवर्धन करना चाहेंगे? तो ऑप्शन है अभिसारी चिंतन, स्वचिंतन, कंठस्थीकरण, निष्क्रिय अनुकरण। तो इसका सही आंसर है स्वचिंतन। स्वचिंतन या अपसारी चिंतन आंसर सही हो सकता था, अपसारी चिंतन, ठीक है, ये ध्यान रखिए, यानी कि डाइवर्जेंट जो थिंकिंग होती है वो, ठीक, ये कन्वर्जेंट अभिसारी गलत होगा, याद करना यानी कंठस्थीकरण गलत होगा, निष्क्रिय अनुकरण गलत होगा, सही आंसर होगा दूसरा, ठीक है। आप अपने स्कोर के लिए हमें कमेंट जरूर कीजिएगा और आपके लिए ये वीडियो कैसा लगा, ये प्रश्न कैसे लगे उनके लिए भी कमेंट जरूर कीजिएगा। ये टोटल वीडियो मॉडरेट तरीके का है, कुछ सरल प्रश्न भी हैं और कुछ कठिन है, ठीक है। तो इस मॉडरेट तरीके का हमने पेपर बनाया है जो आपके लिए उम्मीद है कि अच्छा लगेगा। चौथा प्रश्न है कि शिक्षण अधिगम की निम्न में से कौन सी विधि ज्ञान के सृजन में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका को महत्व नहीं देती। ध्यान रखिए, मैं बार बार कहता हूं कौन सा सही है या नहीं। यहाँ इन कीवर्ड को पेपर करते समय 100% आप अंडरलाइन और सर्कल जरूर करिएगा, वरना आपसे एक से दो प्रश्न गलत हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शंस हैं व्यवहार अनुकूलन, सहपाठी सहभागिता, अन्वेषण अधिगम, पारस्परिक शिक्षण। तो इसका जो सही आंसर है वो है व्यवहार अनुकूलन, जो कि सक्रिय भूमिका को महत्व नहीं देती। सहपाठी सहभागिता सक्रिय भूमिका को महत्व देती है सीखने में, ठीक है। ज्ञान के सृजन में अन्वेषण यानी खोजी प्रवृत्ति, ये तो बहुत जरूरी है सीखने के लिए, पारस्परिक शिक्षण भी बहुत जरूरी है। तो सही आंसर जो महत्व नहीं देती है वो पहला है, ठीक है। मैं आपको बार बार ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा, जिससे वरना वीडियो लंबा हो जाएगा, ये कहने के लिए कि आप कमेंट करें और ये देखें कि आपका स्कोर कितना है, ठीक है। आप अपने आप कीजिएगा ये सारा काम, कैलकुलेशन अपने मन में कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित में से कौन जो है कि बाह्य अभिप्रेरणा का उदाहरण है, ठीक है। दो तरीके की अभिप्रेरणा होती है, एक आंतरिक और एक बाह्य। आंतरिक वो होती है जो अंदर से हो, जैसे जिज्ञासा, सीखने की इच्छा, ठीक है। और बाह्य अभिप्रेरणा जैसे नगद पुरस्कार, बच्चों को अपने दूसरों से अपने आप को उच्च दिखाने के लिए अपने सहपाठियों के साथ ऐसा कुछ करना, ठीक है। तो जिज्ञासा को संतुष्ट करने का अधिगम, ये क्या हो गया, इंटरनल मोटिवेशन, ठीक है। तो बाह्य प्रेरणा नहीं है, ये आंतरिक है, तो ये गलत हो जाएगा। समझ को समुन्नत करना, समझ अंडरस्टैंडिंग, ये भी आंतरिक अभिप्रेरणा है। नगद पुरस्कार जो कि बाह्य अभिप्रेरणा है, ठीक है। किसी कौशल में निपुणता लाना, ये आंतरिक अभिप्रेरणा है, तो ये भी नहीं होगा, ऑप्शन थर्ड सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, अधिगम किसके द्वारा नकारात्मक रूप से प्रभावित होता है? ऑप्शन है अध्यापिका द्वारा प्रदान पाठ, निराशा की भावना, विद्यालय की मुद्रित समृद्ध परिवेश, विद्यार्थियों की जरूरत अनुसार वैयक्तिक रूप से दिए जा रहे अनुदेशक। ठीक है, अनुदेशन होगा यहाँ पर। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा कि नकारात्मक रूप से कौन प्रभावित करता है, वो है निराशा की भावना। जिसके मन में निराशा की भावना हो, अगर आपके मन में भी निराशा की भावना हो तो आप कभी भी एग्जाम पास नहीं कर सकते। सेम याद रखिए कि लर्निंग, जिसके मन में लर्निंग सीखना है और उसके मन में कुछ निगेटिविटी हो तो वो कभी सीख नहीं सकता है। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, विकास के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, बच्चे विभिन्न दरों पर विकसित होते हैं, ये बिल्कुल सही है। विकास अपेक्षाकृत क्रमिक होता है, ये सही है। आनुवांशिकता विकास का एकमात्र कारण है, बस यही गलत है और गलत वाला पूछा है। विकास निरंतर रूप से होता है, बिल्कुल सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 8, जीन पियाजे के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था को प्राप्त करने के लिए समाधान की निरंतर खोज करने में लगा रहता है? ऑप्शन है संतुलन, असंतुलन, आत्मसातकरण, समंजन। सही आंसर है संतुलन। ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, परिकल्पनात्मक और निगमनात्मक दो वर्ड हैं, एक तो परिकल्पना, एक निगमनात्मक। किस चरण की विशिष्टता है? यानी जीन पियाजे के अनुसार संवेदीगामक, औपचारिक संक्रियात्मक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक। तो इसका जो सही आंसर है वो है औपचारिक संक्रियात्मक। ध्यान रखिए परिकल्पनात्मक और यहाँ पर निगमन की जगह अगर आगमन आ जाए, ठीक है, तो ये फिर निगमनात्मक की जगह अगर आगमनात्मक या आगमन तर्क आ जाए तो ये आंसर आपका हो जाएगा फिर मूर्त संक्रियात्मक। इसका आपको भी ध्यान रखिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, सभी विद्यार्थियों में अपनेपन या संबंधता की भावना विकसित करने के लिए, ठीक है, एक अध्यापिका को क्या करना चाहिए? ऑप्शन है ऐसे उदाहरण देना चाहिए जो रूढ़िवादों को सक्रिय करें, बिल्कुल गलत है। केवल प्रबुद्ध संस्कृतियों के त्योहार ही मनाएं, ये भी गलत है। गौण समझे जाने वाले समूहों से आने वाले विद्यार्थियों को अनदेखा करें तो ये भी गलत है। विविधता और व्यक्तित्व भिन्नताओं के प्रति सम्मान पैदा करें, बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, कंकड़ों से खेलते हुए एक बच्चा ये खोजता है कि दो कंकड़ के दो समूह मिलकर चार कंकड़ों का एक समूह बनाते हैं, यानी दो कंकड़ दो दो जगह, इस ये दो समूह है, एक और एक दो, और ये मिलकर चार कंकड़ों का एक समूह बनाते हैं। तो बच्चे द्वारा किया गया ये अनुभव क्या दर्शाता है? ऑप्शन है संरक्षण, केंद्रीकरण, आत्मकेंद्रिता, वस्तु स्थायित्व। इसका सही आंसर है संरक्षण, और संरक्षण आता है जीन पियाजे की मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के तहत। इस बात को भी ध्यान रखिए, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, एक प्रगतिशील कक्षा निम्न में से किस पर प्रधानता देती है? ऑप्शन है अध्यापिका द्वारा चयनित पढ़ाने के तरीके को गलत, पाठ्यक्रम को पूरा करने को गलत, परीक्षा केंद्रित शिक्षा शास्त्र को गलत। परीक्षा केंद्रित नहीं होना चाहिए बल्कि प्रगतिशील शिक्षा प्रोग्रेसिव क्लास होती है बाल केंद्रित शिक्षा पर आधारित। तो सही आंसर होगा विद्यार्थियों के मतों और अनुभवों को, या बाल केंद्रित जो बच्चे से केंद्रित हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 13, रचनात्मक मूल्यांकन निम्न में से किस लिए प्रभावी होता है? ऑप्शंस हैं विद्यार्थियों में असफलता का निरंतर भय पैदा करना बिल्कुल गलत है, विद्यार्थियों के प्रदर्शन की एक दूसरे से तुलना गलत है, विद्यार्थियों की अधिगम प्रगति को समझने में ताकि उन्हें तदनुसार सहायता की जा सके बिल्कुल सही है, ठीक है। इसीलिए रचनात्मक मूल्यांकन का जो कॉन्सेप्ट लाया गया है वो ये है कि जो उन्हें सीखने की जो प्रगति को समझना और साथ में ये भी है कि उसमें सहायता तुरंत प्रदान करना, ठीक है, सिर्फ समझना नहीं बल्कि सहायता भी प्रदान करना, नामीकरण लेबलिंग करना, क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण करना, विशेष विद्यालय के लिए नाम निर्दिष्ट करना ये बिल्कुल गलत है। विशेष विद्यालय के लिए नाम निर्दिष्ट नहीं कर सकते किसी बच्चे का, क्योंकि समावेशी शिक्षा के तहत सभी प्रकार के बच्चों को हमें एक साथ पढ़ाना है। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, निम्न में से कौन अवधान है? यहाँ पे सावधान नहीं, सॉरी, कुछ जगह गलती हो जाती है, तो ये अवधान है, ठीक है। अवधान, अवधान न्यूनता अतिक्रियाशीलता विकार ADHD का प्रारूपिक लक्षण है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ADHD का मतलब होता है attention deficit hyper activity disorder, तो ठीक है। तो इसका ऑप्शंस हैं, प्रारूपिक लक्षण पूछा है तो लंबी अवधि के लिए केंद्रित होना गलत, धीमी क्रियाशीलता स्तर गलत, आवेगशीलता बिल्कुल सही है, कार्य व्यवस्था को उच्चतर स्तर गलत है। तो सही है आवेगशीलता। ये आपको याद रहने का मतलब है, आप इसकी पर पहले तो फुल फॉर्म याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फुल फॉर्म है इसकी अटेंशन, ठीक है, attention deficit hyper activity disorder, ठीक है, हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर, ठीक है। अब ध्यान रखिए कैसे ध्यान रहेगा ये, अटेंशन डेफिसिट यानी कि मतलब क्या होती है, ध्यान की कमी यानी कि एकाग्रचित्ता की कमी, और हाइपर एक्टिविटी एकदम उत्तेजनशीलता होना, ध्यान की कमी होना और एकदम उत्तेजनशीलता होना, आवेगशीलता होना। तो ऐसे ध्यान रखिए किस लक्षण को प्रदर्शित करेगा, आवेगशीलता। और इसकी फुल फॉर्म जरूर ध्यान रखिए, ये भी प्रश्न में पूछी गई है एक बार। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, अधिगम के सामाजिक संज्ञानात्मक मत के अनुसार विद्यार्थी किस प्रकार सबसे बेहतर सीखते हैं? कौन सा मत है? सामाजिक संज्ञानात्मक। तो ध्यान रखिए जब मत वो बताए कि किस इसके अनुसार, तो सामाजिक संज्ञानात्मक का मतलब है वह समाज के द्वारा सीखना चाहिए, यही तो आंसर जाना चाहिए इस प्रश्न के अनुसार। तो देखते हैं इसमें वयस्कों की निष्क्रिय नकल द्वारा बिल्कुल गलत है। अपने वातावरण में सक्रिय संलग्नता द्वारा, देखिए यही आंसर सही हो गया। व्यवहार के बाह्य अनुकूलन द्वारा बिल्कुल गलत। संतप्त जानकारी के कंठस्थीकरण, कंठस्थीकरण तो कहीं भी आए, याद करना, रटना, याद करना, ये तो वैसे ही गलत होता है। तो सही आंसर होगा अपने वातावरण को सक्रिय संलग्नता द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, विद्यार्थियों को किस प्रकार के लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सीटेट 22-23 में बहुत बार पूछा गया, तो ये बिल्कुल सही आंसर है महारत अभिमुखी, ठीक है। अपने लक्ष्य की ओर अभिप्रेरित होने के लिए, प्रदर्शन अभिमुखी नहीं कि हमें डिस्प्ले नहीं करना है, ठीक है, कार्य परिहारी नहीं और प्रतिस्पर्धा निर्देशित नहीं, महारत अभिमुखी। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, निम्न में से कौन सा घटक सामाजिक सांस्कृतिक घटकों की श्रेणी में आता है जो विकास को प्रभावित करता है? यानी उस घटक का नाम बताना है जो सामाजिक सांस्कृतिक श्रेणी में आए और विकास को प्रभावित करे। ऑप्शन है स्कूली माहौल, तंत्र का संबंधी, भाई ये तो बायोलॉजिकल हो गया, जैविक प्रवृत्तियां ये भी बायोलॉजिकल, आनुवांशिक ये भी बायोलॉजिकल। वो पूछ रहा है जो सामाजिक सांस्कृतिक हो तो वह कौन सा बचा? स्कूली माहौल, ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। 18 नंबर क्वेश्चन है हावर्ड गार्डनर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सिद्धांत के अनुसार जो विद्यार्थी दूसरों की भावनाओं, मनोदशाओं, इरादों को अच्छी तरह से समझ पाते हैं उनमें किस प्रकार बुद्धि का उच्च स्तर होता है? ऑप्शन है अंतर्वैयक्तिक, इसे कहते हैं इंटरपर्सनल, ठीक है, इंटरपर्सनल। दूसरा है स्थानिक, ये गलत होगा। संगीतात्मक, जो संगीत बुद्धि होती है, जो गाना गाते हैं, म्यूजिशियन होते हैं, उनमें इस तरीके की बुद्धि होती है। अंतरावैयक्तिक इंट्रा होता है, ठीक है, इनसे ध्यान रखिए इंट्रापर्सनल, ठीक है, तो इंट्रापर्सनल भी नहीं होगा, जो सही आंसर होगा वो अंतर्वैयक्तिक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा है, जो भी प्रश्न मैं करा रहा हूँ सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लगभग 10 सीरीज लाऊंगा इस तरीके की, तो लगभग 300 क्वेश्चन होंगे और उसी में से लगभग सारे क्वेश्चन आपको सीटेट में मिल जाएंगे। तो पहला ऑप्शन इसका अंतर्वैयक्तिक सही है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, समावेशी शिक्षा इंक्लूसिव एजुकेशन के अनुसार सभी विद्यार्थी अपनी सर्वोत्तम क्षमताओं को प्राप्त कर सकें, ये सुनिश्चित करने के लिए किन सिद्धांतों का पालन करना चाहिए? ऑप्शन है समता, समानता, पक्षपात पृथक्करण। आप पक्षपात पृथक्करण तो काट दोगे लेकिन समता और समानता में फंस जाओगे, तो ध्यान रखना, इसे कहते हैं इक्वलिटी, ठीक है, ठीक। तो इसका जो सही आंसर है वो समता ना कि समानता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, एक अध्यापिका विद्यार्थियों द्वारा सृजित ज्ञान की समझ और स्मृति को बल देना चाहती है, ठीक है, इस उद्देश्य के लिए कौन सी युक्ति प्रभावशाली नहीं होगी? ठीक है, तो रूपांतरण का सृजन, पहले की जानकारी को लिए प्रयुक्त करना, उप अवधारणाओं के मध्य संबंधता को कार्यान्वित करना, अप्रासंगिक जानकारी को प्रासंगिक जानकारी के साथ सुमेलित करना। तो ये सही है, जो जानकारी अप्रासंगिक है उसको प्रासंगिक जानकारी के साथ सुमेलित करना, तो फिर वो सीखेगा कैसे, उसकी समझ और स्मृति को बल देना चाहती है, ठीक है।
तो ये ऑप्शन सही नहीं होगा, बाकी सारे ऑप्शन सही हैं। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, भावनाओं और संज्ञान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ऑप्शन है अत्यधिक दबाव समस्याओं को सुलझाने की कौशलों को बढ़ावा देता है, बिल्कुल गलत है। अगर दबाव आप पर ज़्यादा है, प्रेशर ज़्यादा है, तो कभी भी आप प्रॉब्लम को अच्छे से सॉल्व नहीं कर पाएंगे। हर्षोल्लास की भावना चर्चा में भाग लेने के लिए बढ़ावा देती है, बिल्कुल सही है। अगर जितने आप खुश हैं उतना आप पार्टिसिपेट अच्छा कर पाएंगे। अत्यधिक चिंता जानकारी के प्रसंस्करण में सुधार लाती है, तो बिल्कुल ही गलत है। नीरसता की भावना समालोचनात्मक चिंतन में सुधार लाती है, बिल्कुल गलत है। समालोचनात्मक चिंतन क्रिटिकल थिंकिंग क्रिएटिविटी से संबंधित है, तो कभी भी जो नीरसता है वो क्रिएटिविटी में सुधार नहीं लाएगी, तो इसका सही आंसर होगा दूसरा। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, लेव वाइगोत्स्की भाषा को किस प्रकार देखते हैं? क्योंकि लेव वाइगोत्स्की का एक सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत में सबसे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, सामाजिक जो सांस्कृतिक सिद्धांत है इसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट मानते हैं वो मानते हैं ये भाषा को, क्योंकि भाषा ही माध्यम है जो व्यक्ति को सामाजिक और सांस्कृतिक जो परिवेश है उससे जोड़े रखती है। तो इसको किस प्रकार देखते हैं? ये भाषा अधिगम प्रक्रिया में बाधक है, बिल्कुल गलत है। सीखने में बाधक थोड़ी ना है। भाषा एक सांस्कृतिक उपकरण है जो अधिगम को सुसाधित करती है, बिल्कुल सही है। भाषा एक सांस्कृतिक उपकरण है जो अधिगम को सुसाधित करती है। भाषा चिंतन प्रक्रिया में अर्थहीन है, बिल्कुल गलत। भाषा जैविक परिपक्वता का एक नगण्य अंश है, बिल्कुल गलत है। तो सही आंसर होगा दूसरा। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, मूल्यांकन इवैल्यूएशन का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? ऑप्शन है विद्यार्थियों का नामीकरण, समान योग्यता आधारित विद्यार्थियों का समूहीकरण, विद्यार्थियों की अधिगम प्रगति को समझना, कम अंक वाले विद्यार्थियों का अवरोधन। कम अंक वाले विद्यार्थियों का अवरोधन बिल्कुल गलत है, उनके लिए भी प्रमोट किया जाएगा, इसीलिए इवैल्यूएशन की CCE लाया गया है, कॉन्टिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, यानी प्रगति को आगे समझना है और जहां कमी है वहीं तुरंत सुधार करना है, और इसी को कहते हैं रचनात्मक मूल्यांकन। तो इस तरीके का मूल्यांकन नहीं होना चाहिए कि उसे हम आगे क्लास में जाने से रोक दें। तो सही आंसर होगा विद्यार्थियों की प्रगति को समझना। समान योग्यता आधारित विद्यार्थियों का समूहीकरण, बिल्कुल समूहीकरण नहीं करना है, ना लेबलिंग करनी है, ठीक है। सही आंसर होगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, एक विशिष्ट अधिगम असमर्थता जो पठन वैफल्य होता है जिसे डिसलेक्सिया कहते हैं। मैं समझता हूं इसका आंसर तो आपने बहुत जल्दी अपने मन में सोच लिया होगा, ठीक है। इसे कहते हैं डिसलेक्सिया रीडिंग प्रॉब्लम, ठीक है, रीडिंग डिसेबिलिटी। तो इसका सही आंसर होगा लेखन के बोध की कठिनाई, लिखा हुआ है उसका बोध, उसको समझना, ठीक है, उसमें कठिनाई चलने में नहीं है, चलने में कठिनाई, मौखिक संप्रेषण में गलत है, खाने में कठिनाई गलत है। तो सही आंसर पहला होगा। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, बहुबुद्धि सिद्धांत कहता है कि बुद्धि विभिन्न प्रकार की हो सकती है, ठीक है, बुद्धि को तेज नहीं किया जा सकता, बुद्धि को सटीक रूप से मापा जा सकता है, सभी सभी व्यक्तियों में बुद्धि स्तर एक समान होता है, बिल्कुल गलत है। नीचे से ही देख लेते हैं, बुद्धि स्तर सभी व्यक्तियों में एक समान नहीं होता, सभी व्यक्तियों का IQ level जो है, इंटेलिजेंट क्वोशिएंट अलग अलग होता है, जो बुद्धि लब्धि है, ठीक है। और बुद्धि को सटीक रूप से मापा जा सकता है, बिल्कुल गलत है। इसमें एक कारक की कमी होती है, वो है परिवेशीय कारक, ठीक है, ध्यान रखिए परिवेशीय कारक इसमें हम बहुत कम इंक्लूड कर पाते हैं। बुद्धि को तेज नहीं किया जा सकता, बिल्कुल गलत है। अपने वातावरण, अपने विद्यालय, औपचारिक अनौपचारिक सभी साधनों से बुद्धि को तेज किया जा सकता है। बुद्धि विभिन्न प्रकार की हो सकती है, बिल्कुल सही है। और हार्वर्ड गार्डनर के अनुसार बुद्धि 8 प्रकार की होती है, ठीक है। इसलिए बुद्धि विभिन्न प्रकार की हो सकती है और विभिन्न व्यक्तियों में इसका विभिन्न स्तर हो सकता है, ये बात भी ध्यान रखिए। तो पहला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, निम्नलिखित में से किसने बच्चों के नैतिक विकास के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा? आपको बहुत जल्दी आंसर आ गया होगा, सही आंसर है लॉरेंस कोहलबर्ग, ठीक है। एरिक्सन जो है मनोसामाजिक सिद्धांत से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, लेव वाइगोत्स्की के विचारों के अनुसार विद्यार्थियों के समीपस्थ विकास का क्षेत्र ZPD, ठीक है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्षेत्र पाने में मदद करने के लिए एक अध्यापिका को क्या देना चाहिए? ऑप्शन है दंड, पुरस्कार, पार, नकारात्मक पुष्टि। मैंने बताया था लेव वाइगोत्स्की के जो क्वेश्चन आए उनमें ZPD को प्राप्त करने के लिए सही आंसर होगा पार। पार होता है जिसे स्कैफोल्डिंग कहते हैं। ये एक तरीके की सहायता होती है बच्चे को उसके उच्चतम स्तर को पहुंचने के लिए, जो अध्यापक द्वारा सहायता दी जाती है उसे पार कहते हैं, ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। अगर हम बच्चे की हेल्प कर रहे हैं उसके उच्चतम स्तर तक पहुंचने के लिए, उसको अधिक वो सृजनात्मक बनाने के लिए, उसको अधिक योग्यता आधारित बनाने के लिए, तो जो सहायता हम दे रहे हैं उसे पार कहते हैं। और ZPD वह उच्चतम स्तर होता है जिस पे हम बच्चे को पहुंचाना चाहते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, विकास का कौन सा सिद्धांत बताता है कि विकास सिर से पैर तक होता है? ऑप्शन है विकास पूर्वाह्न में है, ये सिद्धांत नहीं बताता है। विकास परिपक्वता सीखने का उत्पाद है, बिल्कुल गलत है। विकास एक विशेष दिशा में आगे बढ़ता है जिसे कहते हैं सिर से पैर की ओर, ठीक है। तो सिर से पैर की ओर यानी विशेष दिशा में बढ़ता है, एक दिशा में आगे बढ़ता है, तो ये आंसर सही होगा। बच्चों के विकास की दर में विभिन्न योग्यताएं होती हैं, ये इस बात को सेटिस्फाई नहीं करता है, तो तीसरा आंसर इसका सही होगा। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, वंचित वर्गों से आने वाले विद्यार्थियों के समावेशन में मदद के लिए अध्यापिका को क्या करना चाहिए? ऑप्शन है सभी छात्रों के बीच अपनेपन की भावना को बढ़ावा देना चाहिए, बिल्कुल सही है। सबसे पहला काम यही है, जो वंचित वर्ग से बच्चे आते हैं उनके लिए हमें अपनेपन की भावना को सबसे पहले बढ़ाना चाहिए। कक्षा के सामने उनकी कमजोरी को उजागर करना चाहिए, बिल्कुल गलत है। उन्हें एक अलग क्षेत्र में पढ़ाना चाहिए, अलग क्षेत्र में नहीं पढ़ाना है, समावेशी शिक्षा में पढ़ाना है सभी को साथ। उनके लिए एक मानकीकृत पाठ्यक्रम होना चाहिए, गलत है, ठीक है। तो सही आंसर होगा पहला।
लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, एक संरचनावादी कक्षा में अधिगम को किस प्रकार देखा जाना चाहिए? ऑप्शन है केवल ज्ञान का पुनरुत्पादन, गलत है क्योंकि केवल आ गया इसमें, ज्ञान का पुनरुत्पादन तो सही है लेकिन केवल ज्ञान का पुनरुत्पादन इसलिए गलत है। वास्तविक जीवन से वियोजित मतलब अलग थलग गलत है। शास्त्रीय अनुकूलन का परिणाम ये भी गलत है, क्लासिकल अनुकूलन का परिणाम। सही आंसर होगा वातावरण से सक्रिय पारस्परिकता और संपर्क का परिणाम। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन कैसे लगे, अपना स्कोर कमेंट कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।